दोस्तों स्वागत है आपका DriveSense के एको नहीं वीडियो में मैं हूँ आपका दोस्त अमिर और आज की वीडियो में हम बात करने वाले कि हमारी गाड़ी माइलेज क्यों नहीं देती है दोस्तों नए driver हो या पुराने driver हो सबको ये परिशानी होती है उनकी गाड़ी माइलेज नहीं देती है आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हमारी गाड़ी माइलेज क्यों नहीं देती है और उसको केसे हम ठीक कर सकते हैं ताकि हमारी गाड़ी अच्छे से अच्छा माइलेज दें तो चले दोस्तों वीडियो स्चार्ट करते हैं दोस्तों आज के समय में पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दाम के बीच में अगर आपकी कार का माइलेज भी खराब हो जाता तो इस से बुरी इस्तिति कुछ नहीं हो सकती लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी कार माइलेज क्यों नहीं दे रही क्यों खराब हो रहा अपनी कारण हो सकते हैं जिसका समय पर ध्यान रखना बहर ज़रूर है अगर आप इन करणों को नहीं जानेंगे तो आपकी कार का मायलेज बिगणना लगभगता है आये जानते हैं कि किन चीजों की वज़े से कार का मायलेज खराब होता है सबसे पहला ड्राइविंग स्टा preciso यह कारण सीधा आपकी driving skill से जुड़ा होता है कई लोग बहुत खराब driving करते हैं जिसका असर कार की performance पर भी पड़ता है जरूरत से ज्यादा तेज कार दोड़ाने से कार के engine में बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है जिसकी वज़ा से fuel की खपत बढ़ जाती है बेवज़े गारी start रखना या clutch, brake, gear आदी का gear ज़रूरी इस्तेमाल करना कार के mileage को बिगाड़ देता है दूसरा कार की oiling जिस तरह हमारी body के हर part को energy की ज़रूरत होती है ठीक उसी तरह कार के हर part को oiling की ज़रूरत होती है कार के parts के नियमित oiling करने से कार के parts smoothly काम करते है यह इसी लिए कार के engine पर दबाव नहीं पड़ता है और oiling नहीं होती है तो कार के parts hard हो जाते है जिसकी वज़ा से friction बढ़ जाता है और ऐसे में engine पर बुरा जोर पड़ता है और mileage में कम ही आती है तीसरा, कार का fuel pump अगर आपकी कार का fuel pump सही से काम नहीं कर रहा है तो mileage पर असर पड़ना तह है fuel tank में से fuel injector तक fuel को पहुचाने का काम fuel pump करता है अगर fuel pump में कुछ भी खराबी होती है तो fuel की supply में अर्चन पेदा हो जाती है ऐसे में engine पर गेज ज़रूरी प्रभाव पड़ता है और fuel की खपद भी बढ़ जाती है चोथा, car के tire car के tire भी बहतर mileage बनाय रखने के लिए मदद करते है tire पर ही पूरी car का दबाव होता है अगर tire की city अच्छी रहेगी तो car के performance भी अच्छी रहेगी car के tire में हवा कम होने से engine पर car को move कराने में दबाव बढ़ जाता है इसे समय में ज्यादा pressure की ज़रूरत पड़ती है जिससे आपकी fuel की खपद बढ़ जाती है पाचवा, engine के parts किसी भी car का powerhouse उसका engine होता है अगर engine की इस्तिती खराब होती है तो car का mileage भी खराब हो जाता है car के engine में मौझूद air filter या fuel injector सही से काम ना करे तो car की performance भी बिगड़ जाती है इसलिए ज़रूरी है कि car की गेमिज service कराए जिससे engine के सभी parts ठीक ढंग से काम करे तो दोस्तों ये सारे points है जिनकी वज़े से आपकी car mileage अच्छा नहीं दे पाती है तो कोशिश करें कि आप अपनी गाड़ी की service time to time करवाए और अपने driving style को सुधार है अगर आप एक rush driving कर रहे हैं या बहुत ज्यादा speed में चल रहे हैं तो ऐसे में जाहिर सी बात है आपका mileage drop होगा ही होगा तो अपनी driving skill को थोड़ा improve करें और जो आपकी driving skills है ना उसको एकदम soft तरीके से चलाए जो अपनी driving है ना एकदम soft तरीके से चलाए जिससे आपको बहतर mileage मिलेगा tire pressure proper रखे 32 PSI से लेकर 35 PSI के बीच में आपका tire pressure होना चाहिए जितना recommended होता है उतना आप हमेशा रखें ताकि आपको pure efficiency अच्छी मिले तो यह सारी चीज़े आप ध्यान रखोगे तो अपनी driving भी अच्छे से कर पाऊगे और आप अच्छे से अच्छा mileage भी निकाल पाऊगे उमीद है दोस्तों आज की वीडियो में जो मैंने बताना चाहा आपको सब कुछ clear हुआ होगा अगर आपको वीडियो समझ में आया होगा तो थोड़ी सी भी इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी तो इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के आज सेर करें चैनल पर नए होते चैनल को सब्सक्राइब करें साथ याद बेल आइकन को प्रेस करना ना बुलें ताकि इसी तरह के इंफोर्मेटिव वीडियो आप तक पहुस्ते रहें तो चले दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए स्टेय सेफ इंट गुडबाए